हाई गाई दिस इज निशी और वेलकम बाक टू दर निक्स क्लासे आज के इस वीडियो टुटियोल में मैं आप लोगों से बात करूंगी फंक्शन के बारे में मैं बता हूंगी आज आप लोगों को कि फंक्शन क्या होते हैं फंक्शन कितने तरीखे होते हैं जैसा कि पहले क इसे अधर वैसा स्टेट्मेंट लिखा जाता है जिसे आप में फंक्शन के अंदर बार-बार यूज करना चाहते हो वैसा स्टेट्मेंट को आम किसके अंदर लिखते हैं फंक्शन के अंदर लिखते हैं मांग लो बहुत ऐसा प्रोग्राम बहुत लेंदी होता है मिस बहुत बड़ी होती है तो अगर आप चाहते हो उस प्रोग्राम को सौट करना और उस मांगो कोई प्रोग्राम है और वह बहुत ज्यादा बड़ा है उस प्रोग्राम में बहुत ऐसे statement होगी बहुत ऐसे line of code होगी जो बारवार repeat हो रही होगी तो वैसे line of code को हम क्या करेंगे एक function बनाएंगे एड़ उसके अंदर line of code को लिखेंगे जहां भी उस line of code को यूज होगी वहां प्रोग्राम को call कर लिया करेंगे इससे क्या होगा हमारा प्रोग्राम जो हो जाएगा फॉटा हो जाएगा फॉली नहीं लिखना पड़ेगा बस हम क्या करेंगे उस function को कॉल कर लिया करेंगे अंदर जो भी डाटा होगा जो भी डिफाइन किया होगा वह सारी चीज़ें यह अक्सस कर लेगा ऐसे हम फॉंक्षन को डिफाइन करते हैं तो इससे हमें क्या इस फूल है क्या होगा हमारा प्रोग्राम सॉत होगा क्की स्णका हो ज्टाएगी सिम्पल होगा हमें स्द्रीपर्सтеर्ण होगा हमें बस्द्र музthe graduates तो क्या ह Forget about earlier फंक्शन राक8 राक होते हैं एक यूजर्चाइब फंक्शन के मैं हम्ने से शब्सक्राइब होगी कि क्या होगी जितने भी हमने सीधें किया गया है वह आपका फउंक्षनर तो हमारा जो फंक्शन है फंक्शन वो दो तरह के होते हैं मेंली दो तरह के होते हैं फर्स्ट है आपका क्या प्रिडिफाइन फंक्शन फ्रिडिफाइन फंक्शन और इसे आप क्या दे सकते हैं लाइब्रेरी फंक्शन और सकेंड है आपका क्या यूजर इफाइन फंक्शन क्या है यूजर डिफाइंड फंक्शन सेकेंड आपका क्या है यूजर डिफाइंड फंक्शन क्या है या फिर आपका प्री डिफाइंड फंक्शन वैसा फंक्शन जो आल्रेडी पहले से डिफाइंड किया हो और हम उसे प्रोग्राम में यूज करते हैं वह आपका क्या है ला और आप ले लो कि प्रिंट घर आप को क्रिंट यूज करना होता है तो यह लोक्त क्टे आपका क्राइश के अंदर आता है क्या काम है इसका क्या डिफिंएशन रहा काम है फंक्षन में डिफाइड किया गया है है एन जब हमें यूज करना होता है यह क्या करते हैं तो इस तरह से हमारा इस तरह से क्या है क्या करता है हमारे प्रोडाम को कर देता है मिन सिंपल तरीके से मैं बना सकते हैं किया लिए के गया है जब हमें यूज करना होता है तो बस हम क्या करते हैं इसे call कर लेते हैं यह तहां प्री डिफाइं साटर आपका क्या फंक्षिंड्टर्ण तो useहा डीफाइंट function क्या होता है वैसा function जो टीफाइं करें हम और आप खुछ에 डीफाइं करें वो आपका्य यूजर डीफाइंट function में कि फोर तरह के छोते हैं फिरस में आपक चाता हैPA फॉर्स्ट में user defined function है, user defined function में इस चारतरह के होते हैं, four type के होते हैं, no arguments, no return type, फॉर्स्ट, सकेंड, no arguments, return type, no return type, arguments, return type, arguments, चारतरह के होते हैं, क्या है first, no arguments, no return time, second है आपका, no arguments, return time, return time, second है आपका, sorry, one minute, first, now third number में आपका है, arguments, arguments, no return time, no return time, and fourth number में आपका है, return time and arguments, means, argument and return time, no arguments and no return time, arguments and no return time, okay, देखके, first, no arguments, no return time, type, no arguments and return time, arguments and no return time, arguments and return time, ये चार तरह के function, user defined function है, तो function हमारा में लिए दो तरह के होता है, एक predefined function, एक user defined function, अब मैं बात करते हूँ, function की पहले, तो function जो हमारा declare होता है, and define होता है, क्या होता है, declare होता है, and define होता है, तो मैं declaration of function बताती हूँ, first, declaration of function क्या होता है, तो declaration और function में आपका first आ जाता है, return type, then function name, then one minute, return type, function name, and function name के बाद होता है, आपका argument, argument में आप लिख सकते हो, parameter list भी argument को कहते हो, यह क्या है, function को declaration करते हैं, means function हम बना लिए, देखू, function declaration होता है, और function definition होता है, तो जिस function के अंदर हम body of function लिखते हैं, वो आपका function definition होता है, and जिस function के अंदर हम body of function नहीं लिखते हैं, वो function declaration होता है, यहां मैं body of function नहीं लिखें हूँ simply declare बस यह आपका क्यों अधे function declaration अपके definition of function definition of function return type function name argument list यह तो आपका रहे गई यहां कंशिक्पारिका, सेमी कॉलन नहीं हो, कर्ळी ब्रास्जyang से स्टार्ट करोंगी, बाग आफ बड़ी अफ फंक्षन लिखोंगी, बड़ी अफ फंक्षन, बड़ी अफ फंक्षन क्रश्म्र्लिव्रास इस दो, यह था आपका declaration ौक्प function यह आपका defirmation ौक्प function जब भी आप function बनाते हैं बड़ी भाझ उसके अंदर लिखते हो तो वो आपका क्या हो जाता है function definition लहां प्रणीट को vemosal जाता है reduce chat function किया रहता है यह ठेंड आप फ़ोंक्षन क्या होता है function क्या होते हैं function को कैसे क्या जाता है इसे कैसे कैना किया रहता हे फंक्शन रहता है कि यूजर बने इसका सारा कुछ आपको समझाए हूँ थैंक्यू गाइस, थैंक्यू फोर बाचिंग माई वीडियो